अस्ताम अरेकम आज हम बनाना सीख रहे हैं एक fluffy milk bread जो बिल्कुल supermarkets की तरह बनती है और यह बहुत soft होती है तो आएं ingredients की तरह चलते हैं Ingredients में मैंने पहले 1 and a quarter cup lukewarm milk में 2 teaspoon yeast डाली है और 2 teaspoon sugar इसको हमने अच्छी तरह mix कर देना है और activate करने के लिए 5 minutes के लिए छोड़ देना है फिर मैंने दिये हैं 3 cup मैदा उसमें 2 tablespoon हमारा milk powder जाएगा 2 teaspoon नमक और किसी ने मुझे कहा था कि bread improver से bread अच्छी होती है लेकिन वह optional है उसके बगार भी बहुत अच्छी bread बनती है और इसमें 2 tablespoon butter भी जाएगा यह आप देख सकते हैं कि हमारी yeast कैसे activate हो रही है जब yeast आपके activate हो जाए 5 minutes बाद आपने इसको mix करके अपने dry ingredients में डाल देना है और इसको मैं mixer को चला दूंगी for almost 10 minutes आप इसको हाथ से भी knead कर सकते हैं इसमें कोई मुश्किल नहीं है लेकिन आप यहां पर मेरी जो दो थी मुझे थोड़ी sticky लग रही थी तो मैंने 2 tablespoon flour और डाल दिया था यह देखें हमारी dough की consistency यह होनी चाहिए यह sticky धोड़ी होगी dough हमें इतनी stiff dough नहीं चाहिए थोड़ी sticky dough होनी चाहिए और इसको हमने फिर cover करके raise करने के लिए रखते रहे हैं तक्रीबन एक घंटा एक घंटे के बाद आपने थोड़ा सा flour dust करने मैदा dust करने अपने work surface पे और हम यह dough निकाल के एक square shape बना लेंगे आप flour अच्छी तरह उसकी उपर लगाएं ताकि आपकी dough stick ना हो जब square shape बन जाए आपकी आपने इसको बिल्कुल fold करना शुरू करना है और अच्छी तरह आपने उसकी side भी अंदर pinch करनी है ताकि एक हमारी अच्छी loaf वाली shape आ जाए मेक शूर करना है कि हम जो अपना लोफ पैन है वह अच्छी तरह ग्रीस करें नहां पर मैंने ओल लगा के जो एक्सेस ओल था वो मैंने वापस निकाल दिया है और अपनी dough डाल दी है वापस पैन के अंदर हम इसको तब तक रेस करेंगे जब तक एक इंच पैन के ऊपर ना मैंने अपना अवन प्रिहीट करने के लिए लगा दिया है अट 180 डिग्रीस मैंने इसको 40 मिनिट के लिए लगाया है 20 मिनिट में प्रिहीट करती हूं और मैं 20-30 मिनिट तक मैंने इसको बेक किया था यह देखिया है अपने बेक करने अपनी ब्रेड रखती है और यह बेक हो साइड़ों से क्रस्ट यह मैंने इसके उपर बटर लगा दिया है जब गरम हो आपने तभी बटर लगाना है और इसका क्रस्ट देखे कितना क्रिस्पी है और अंदर से कितनी सॉफ्ट है और यह देखें यह ब्रेड बहुत मज़ेगी है बिल्कुल सुपर मार्केट जैसी है मैं तो काँगी सुपर मार्केट से भी अच्छा टेस्ट है इसका और आप जरूर ट्राय करें और फिर मुझे बताएं कि आपको यह ब्रेड कैसी लगी